नमस्कार, Next9news देख रही हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। जब राहुल गांधी का जन्म हुआ था तो आखिरकार कहां थे राहुल गांधी के पिता राजीव गांधी और चाचा संजय गांधी? आखिरकार कौन था वो शख्स जिसने राहुल गांधी को पैदा होने के बाद सबसे पहली बार अपनी गोद में लिया था? आज के इस खास प्रोग्राम में, इस खास रिपोर्ट में हम इसी बात पे खुलासा करने वाले हैं। दरअसल आपको बता दें, कांग्रेस नेता राहुल गांधी का आज जन्मदिन है। राहुल गांधी आज तिरपन साल के हो चुके हैं और सुबह से ही उन्हें जन्मदिन की बधाइयां मिल रही हैं। सुबह से राहुल गांधी के जन्मदिन को कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता, उनके समर्थक, उनके करीबी त्योहार के रूप में मनाते हुए नजर आ रहे हैं। जगह-जगह राहुल गांधी के जन्मदिन पर अलग-अलग पोस्टर्स देखने को मिल रहे हैं। हर कोई कांग्रेस नेता के जन्मदिन को एक उत्सव की तरह मनाता हुआ दिखाई दे रहा है। सुबह से राहुल गांधी को Twitter पर या जो तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं वहां पर उन्हें जन्मदिन की बधाई दी जा रही है और ऐसे में राहुल गांधी की जिंदगी से जुड़े कई ऐसे खास किस्से हैं जो आपको सुनने को मिल रहे होंगे, लेकिन ये किस्सा जाहिर सी बात है आपने नहीं सुना होगा और आज के इस खास रिपोर्ट में हम आपको यही बताने वाले हैं कि आखिरकार कौन था वो शख्स जिसने सबसे पहली बार राहुल गांधी को अपनी गोद में लिया था। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी का जन्म 19 जून 1970 को दिल्ली के होली फैमिली हॉस्पिटल में हुआ। उस वक्त उनकी दादी इंदिरा गांधी देश की प्रधानमंत्री थी, देश की एक ताकतवर शख्सियत थी। पिता राजीव गांधी राजनीति में नहीं थे, कमर्शियल पायलट थे। 19 जून 1970 को जब सोनिया गांधी ने राहुल गांधी को जन्म दिया तब उनके पिता राजीव गांधी और देवर संजय गांधी भी मौजूद थे। साल 2019 के चुनावों के वक्त केरल की एक रिटायर्ड नर्स ने दावा किया कि जन्म के बाद सबसे पहले उसी ने राहुल गांधी को गोद में लिया। केरल के वायनाड की रहने वाली सेवानिवृत्त नर्स राजम्मा वावथिल ने तब कहा था कि किसी को भी तत्कालीन कांग्रेस के अध्यक्ष राहुल गांधी की नागरिकता का विरोध नहीं करना चाहिए था, क्योंकि वे भारत में जन्मे नागरिक हैं, वह उनके जन्म की गवाह हैं। आपको बता दें कि साल उन्नीस, साल 2019 को पीटीआई के दिए गए एक इंटरव्यू में राजम्मा ने दावा किया था कि वे 19 जून 1970 को जब राहुल गांधी का जन्म हुआ, दिल्ली के होली फैमिली हॉस्पिटल में ड्यूटी पर मौजूद थी। बहत्तर वर्षीय राजम्मा को उस समय नर्स बनने के प्रशिक्षण ले रही थी और उन्होंने कहा वह शिशु के रूप में राहुल को अपने हाथों में लेने वाली पहली महिला थी। उन्होंने कहा था कि वह बहुत प्यारा था, मैं उनके जन्म की साक्षी हूं, मैं रोमांचित हूं। इस प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के पोते हमने जन्म के बाद गोद में लिया था। राजम्मा ने कहा, जब सोनिया गांधी को प्रसव के लिए अस्पताल लाया गया तब राहुल गांधी के पिता राजीव गांधी और संजय गांधी अस्पताल के लेबर रूम के बाहर इंतजार कर रहे थे। राजम्मा ने इस कहानी को पहले भी कई बार अपने परिजनों को बताया है। दरअसल आपको बता दें कि सेना निवृत्त नर्स ने कांग्रेस अध्यक्ष की नागरिकता पर सवाल उठाने वाले भाजपा नेता सुब्रमण्यम स्वामी की शिकायत पर ये रहस्यमय उद्घाटन किया। ये सच्चाई उन्होंने बताई कि राहुल गांधी को लेकर के जो सवाल लगातार उठाया जा रहा है वो पूरी तरह से गलत है। तो देखा आपने कि ये थी वो पहली शख्स जिसने कांग्रेस नेता राहुल गांधी को जन्म के बाद पहली बार गोद में लिया। राहुल गांधी का इनसे एक खास रिश्ता है और शायद यही वजह है जब राहुल गांधी की नागरिकता पर सवाल उठाया जा रहा था तब नर्स राजम्मा ने सामने आकर हकीकत बताई कि वे भारत में जन्मे हैं और वो भारत के नागरिक हैं। राहुल गांधी के जन्मदिन के खास मौके पर उनकी जिंदगी से जुड़ा ये किस्सा जानकर आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें और बाकी ऐसी खबरों के लिए आप देखते रहें NEXT9NEWS। नमस्कार।